नमस्यार रोस्तों स्वागते आपका मोटरो क्रेज में मैं नामे शंकर और भी हम बात कर रहे है All New Mahindra Thar के बारे में थार के बारे में जब बात करते हैं Complete Detail में तो आपके सुडियो का अगरे रही है बात करते हैं All New Thar के बारे में तो यह है दोस्तों All New Mahindra Thar जिसके हम Overall Pricing और Features के बारे में बात करते हैं Overall Complete Detail में आज बात करते हैं Mahindra Thar के बारे में तो थार के अंदर आपको Petrol, Diesel दोनों को आप्शेन आपर आपर आफर किया हुआ है आपको इसमें Automatic और Manual दोनों को आप्शेन इसके अंदर मिलेगा इंडियन मार्केट की काफी Rough Entup और Off-Roader, SAVA, Mahindra Thar अभी आपी जो मोडल देख रहे हैं यह इसका सबसे Top of the Line मोडल है जिसकी Pricing के बात करे हैं तो 12,95,000 रुपेज एक शोरूम प्राइज है इस वाले मोडल की जिसके अंदर कुछ ऐसे की आपको मिलती है पीचे इसमें Mahindra की बैंडिंग है और आपको इसमें Flip की मिलती है जिसके अंदर तीन बड़न साते, Lock, Unlock और बीच में Buzzer का बढ़ना आता है जिससे आप पार्किंग में से बहुत या आसने से ढूंड सकते हो और यह कुछ Front Profile आप देख पा रहे है और काफी सेफेस्ट सेविस में से के महिंदर अथार इस गाड़ी को जाए Global NCP Crash Test के अंदर 4 Star की Safety Rating मिलिए काफी सेफेस्ट सेविस में से यह एक है बागी यह कुछ आप Front Design को देख रहे है काफी muscular और attractive यह लगती है सामनी की दरब से काफी wide इसका design लगता है अगर आप इसे rail life में देखोगे तो और भी attractive यह बल्की आपको लगेगी बागी सामनी अगर आप यह पर देखते हो तो halogen में headlamps आपको यह पर कुछ offer किये गए है side miss में turn in negatives की placement आपको यह पर मिलती है और DRLs जो है आपको यह पर है मिलती है नीचे अगर आप आते है तो fog lamps की placement आपको यह पर मिलती है और bumper जो इसका full आपको fiber finish के अंदर मिलता है थार की branding उपर की दरब यह पर आती है महिंद्रा की bedging आप यह पर देख पार है और महिंद्रा की signature grill आपको जो कुछ यह पर मिलती है बाकी engine की भी अगर बात करें तो आपको इसमें total दो engines का option मिलते है 2.2 diesel, mhawk diesel जो की 130 bhp की power बनाता है डीजल में और जो petrol में आता है इसमें 2 liter आपको petrol का भी option मिलता है TGDI जो की 150 bhp की power बनाता है petrol में बाकी है कुछ side profile को आप भी देख पार है side से भी काफी wide और muscular इसका design आपको लगेगा बाकी सामने यह कुछ wipers आप देख पार है पर इसके placement है सामने की तरह पर और side में इसमें और भी हमस का जो design आपको vertical में मलता है थार की branding भी आपको यह पर मिलेगी यह कुछ रीडियो की lantern आप यह पर देख पार है एम हॉक की बैजिंग आपको मिलती है यह डीजल इंजिन के बैजिंग है 130 बीएच्प की पावर बनाता है डीजल इंजिन बाकी नीचे अगर आप यह पर आते तो टैने निकर्स की placement आपको यह पर मिलती है और नीचे जो इसमें आपको 18 इंच के alloy wheels जो कुछ आपको आपको मिलते है थार की बैजिंग आप यह पर देख पार है बाके टायर साइज के अगर बात करें तो 255, 65 आर 18 इंच के टायर्स आपको इसमें offer किये गए है बाके suspension का travel भी काफी ज्यादा आपको मिलता है यह कुछ आप देख पार है side में भी अगर आप यह पर देखते है तो आपको सभी यह door के hinges यह पर दिये गए बाहर की दरफ जिससे आप चाहे तो निकाल भी सकते है दोर को भी आप खोल सकते है अगर आपको off-roading में जाना है तो आप doors को भी easily इसमें खोल सकते हो बागे safety की भी अगर बात करें तो काफे सारे safety pictures आपको थार के अंदर offer किये गए जैसे कि ABS, ABD, ESP, brake assist, hospital air system, roll over और आपको total दो airbags offer की गई है महिंदर थार के अंदर बागे back profile यह कुछ आप देख पा रहे है back से भी काफी wide यह लगती है और काफी muscular यह लगती है पीछे की तरब से भी अगर आप यह से देखते हो तो यह कुछ आप देख पा रहे है इसका fuel tank 57 liters का fuel tank आप आपको इसके अंदर offer किया वाए आप इसे की से कोल सकते हो बाकी यह कुछ यह एडबिल्यू यह आप यह से fuel करा सकते है यूरिया आप यह से fuel करा सकते है यह कुछ है थार में बाकी पीछे अगर आप tail lamps का design देखते है तो halogen में आपको इसमें tail lamps आप पर offer कियेगे थार की badging भी आपको यहापर यह मिलती है नीचे अगर आप यह पर मिलता है थार में 226 mm का overall ground clearance है महिंदरत थार का पीछे जो spare will आप देख पार रहे है यह आपको mount यहापर मिलता है जो काफी better in SFV stance पूरा look आपको मिलता है महिंदरत थार का उपर आपको high mount stoplight आपको यहापर यह कुछ मिलता है देखने के लिए हम इसका tailgate खोल कर देखते है पिछे का कुछ प्रकार आप इसे खोल सकते हो और इस window को भी आप उपर की तरफ यहापर कर सकते हो यह कुछ इतनी space आपको आपर मिलती है इसके अंदर बाकि इन seats को भी आप fold कर सकते हो foldable seats है अगर आपको ज्यादा space चाहिए तो आप उन दोनों भी seats को fold कर सकते हो foldable आपक seats मिलती है बाकि अभी चलते है driver seat के उपर आपको यह door लगाने से पहले इसे नीचे करना होता है कुछ इस प्रकार आप इसे लगा सकते हैं बाकि side profile की भी अगर हम बात करें तो 3.9 overall length है यानि कि 4 मिटर से अंदर की यह SFV है real life में और भी बहतरीन यह लगती है देखने पर 4y4 की आपको badging मिलती है आपको सभी variants में 4y4 का option मिलेगा थार में पीछे की टायर से इसमें आपको drum brakes मिलते हैं सामने इसमें disc brakes आपको जो कुछ आउफर किये गए और उपर चेढने और उतरने के लिए आपको यह पर plastic के अं लगते हैं जो कि chrome finish के अंदर आती है थार में आपको hard top और soft top ऐसे दो option मिलते हैं अभी आप यह hard top देख रहे हैं और soft top जो आता है उससे आप चाय तो निकाल भी सकते हैं यह कुछ hard top model आप देख रहे हैं जो कि looks में काफी चानदर लगता है soft top के मुकाबले बाकी black finish में door handle आपको यह पर मिलते हैं driver side door इसका खोल कर देखते हैं तो driver side door का जो design है कुछ इस प्राकार आपको यह पर देखने मिलता है black finish में door handle है यह से mirrors को आप access कर सकते हैं इसके level यह जो आप देख पा रहे हैं इसमें भी आपको थोड़ी बाच space जो कुछे offer की गई है bottle वगरे रखने के लिए थार की branding आप रहा दिये और front dashboard का design जो कुछ है आप यह पर देख पा रहे है प्रेमियम लगती है अंदर की तरब से कापी और seats भी अगर आप देखते तो आपको इसमें leather seats offer की गई है यह कुछ आप देख पा रहे हैं आपको इसमें leather और fabric touch के अंदर seats offer की गई है और support जो है काफी बैतरिन आपको मिलता है यहास आप seats कर सकते है और recline भी आप यहासे कर system offer क्या वाए चार speaker से और दो टूटेस में आते है यह जो बटन्स आप देख पा रहे है यह stability control का बटन है यहासे आप अंदर जो M.I.D. आता है multi information display उससे आप यहासे कंट्रोल को सकते हो बाकी hill design control का बटन है headlamps की जो level होती है आप यहासे उपर यह निचा कर सकते हो यह जो यह कुछ आप front dashboard का design देख पा रहे है काफी बैतरीन build quality आपको मिलती है महिंदर अथार की बागी quality भी काफी अच्छी लगती है इसकी काफी sturdy आपको feeling मिलती है महिंदर अथार के अंदर इस ही काउन कर लेते है steering wheel का अगर design देखते है तो यह कुछ आप देख पा रहे है काफी अची grip है और यह जो buttons आप देख पा रहे है यह सभी infotendment system के लिटेर आपको buttons मलते है इस तरह आप जो buttons आपको मिलते है यह cruise control और vice command की button मिलते है बाकी यह जो आप देख पा रहे है इवह wipers के control है इस तरह प अगर आप देखते हैं तो काफी सारे feature आपको यह show करता है आर्पेम मीटर जो है अनलोग में आपको मिलता है आर्पेम और स्पीडो मीटर M.I.D. को जो है आप इन बटनों के जरीए control कर सकते हैं आपको यह पर बिटन्स मिलते है M.I.D. को control करने के लिए यह जो कुछ आप देख पार है फ्यूल कंजम्चन के बारे में आपको सभी जानकर ही देगा यह digital speed अभी कौनसे mode में आप चड़ रहे है 4x2 4x4 यह पर यह आपको शो करेगा बागी time fuel consumption सभी जानकर ही आपको बताएगा किलोमेटर जैज से कही सारे feature आपको यह शो करता है इसके अंदर हॉर्न कुछ यह आती है थार की यह पर अगर आप देखते हैं तो 7 इंच का test screen information system आपको इसके अंदर offer किया हुआ है थार में 7 आपको इसमें 4 speakers मिलते है और 2 tweeters मिलते है यह कुछ navigation आप देख पा रहे navigation भी यह support करता है android to apple का आप ले bluetooth भी यह support करेगा car information के बारे में सभी जानकर ही आपको यह देगा यह कुछ आप देख पार है ट्रेटाउनिक्स इकोसेंस जो कि आपको आपके driving skills के बारे में बताता है यह कुछ है इसमें बाकि reverse camera जो इसका after मतलब company के थुरू आपको लगवाना पड़ता है गाड़ी के साथ नहीं आता ही है यह कुछ आप reverse camera को देख रहे है यह सभी information system के related buttons है नीचे इसमें AC vents का design आपको यह कुछ राउन में मिलता है पियानो ब्लैक में नीचे यह सभी AC के related आपको controls मिलते है यह जो बटन्स आप देख पा रहे है यह hazard lamps के और warning के सभी आपको buttons मिलते है यह पर controls जो कुछ है मिलते है यह आपको और नीचे अगर आप यह पर आते है तो यह जो आप देख पा रहे है USB charging port है AUX का port है और USB port आपको यह पर मिलता है 12W charging port भी आपको यह जो कुछ आउफर किया हुआ है बागी नीचे थोड़ी बहुत स्पेस है mobile वगरा है रखने के लिए यह इसका 6-speed manual transmission आप देख पा रहे है अभी आपको मिलेगा बागी यह इसके 4Y4 के controls है आपको 2H, 4H, neutral और 4L में यह से भी 4Y4 के आपको controls मिलते है यह कुछ आप देख पार है पावर इंडोस के control आपको मिलते है दो ही पावर इंडोस इसमें आती है यह कुछ ग्लास ओड़स के लिए भी आपको यह पर जगह मिलती है यहापर अगर आप देखते है तो glow box के अंदर भी आपको थोड़ी space यहापर मिलेगी बागी speakers यहापर आते है बागी अंदर की तर बागी ऊपर जो आपको सभी speakers की placement app पर मिलती है यह speaker है और यह tweeter है चार speakers और चार tweeters इसमें चार speakers है और दो tweeters इसमें आते है lights के सभी control से बागी इसे बंद करते हैं और पीछे की seats पर हम अभी चलते हैं पीछे की seats पर जाने के लिए आपको इस तरब से आना पड़ेगा तो आपको यहां से इसे recline करके आगे ढखेलना होता है और यहां से आप अंदर की तरब जा सकते बाकि यह जो मैटेंग आप देख पार है यह गाड़ी की साथ नहीं आती है आपको ही पोजिशन पर सेट की हुई है तो कुछ जितने स्पेस आपको यहां पर यह मिलती है महिंदर थार के अंदर बाकि अगर आप हेड्रूम में रिषी की दरफ तो कुछ ऐसे पोजिशन पर आप बैढ़ते हैं काफी जादा हेड्रूम है लेकिन पेचे की सीट जो थोड़ी और कमफरेबल हो सकती थी यह पर भी अगर कुछ और दिया जाता तो काफी अच्छा रहे था यह मतलब खाली स्पेस छोड़ दी यह पर तो यह कुछ अच्छा नहीं लगता इतना उपर अगर आप देखते हो तो यह कुछ रोल के जाप को यह पर दिया हुआ है जो कि सेप्टी नॉम्स को और बढ़ाता है यह कुछ रोल के जाप देख पार है ग्रैम अनल भी आपको यह पर पूरे मिलते हैं पीछे से कुछ ऐसा व्यू आपको दिखता है फ्रंट डैश बूर का ऊपर स्पीकर्स के अपको मिलती है जिससे कि अगर आप थार को पाने मिक के अंदर भी उतारते हो तो स्पीकर्स को कुछ नहीं होगा बागे यह कुछ है थार के बारे में अब चलते हैं भार की दरफ बागे दोस्तों ये कुछ था all new महिंदर थार के बारे में तो आपको all new महिंदर थार आप बता ही आमनी चे कॉमेंट्स में और अगर आपने अब देकर सुड़ोग लाक ने किया तो प्लेजी सुड़ोग भी कर दिए और शेर भी कर दिए और चानल को सब्सक्राइब करना बि कि इसी तरह एक वडियो जो में आपके लिए लाता रहता हूँ फिलाल के लिए दोस्तों थैंक यू